Hello friends, welcome to our channel the Flavour Feast. आज हम लोग लेके आए आपके लिए और एक नया रेसिपी। तो दोस्तों, आज का रेसिपी है bachelor style mutton curry. तो जैसे कि मैक्सिमम बैचलर्स के घर में ज़्यादा यूटेंसिल्स एंड मसाला नहीं रहता है, तो लिमिटेड आइटम से कैसे ये अमेजिंग mutton curry आप बना सकते हैं ये दिखाएंगे। And this is not only for the bachelors, आप आपके बिजी लाइफ में बहुत ही इजीली ये mutton curry बना सकते हैं। तो चलिए अभी डिटेल्ड रेसिपी देख लेते हैं।
तो दोस्तों 500 ग्राम्स mutton लिया है, मीडियम साइज़ के पीसेस में कटा हुआ। तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिया है और चार हरी मिर्ची लिया है। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं उस हिसाब से ले सकते हैं। मिर्ची को हमने बारीक काट के ऐड कर दिया mutton में। मैरिनेशन प्रोसेस शुरू करते हैं। और जो हमने तीन प्याज लिया था उसको बारीक काट लिया, उसका आधा पोर्शन अभी मैरिनेशन में ऐड कर रहे हैं, बाकी आधा पोर्शन हम लोग बाद में भूनेंगे। तो बोल सकते हैं कि डेढ़ मीडियम साइज़ प्याज को बारीक करके काट के ऐड किया हमने। अभी ऐड कर लेते हैं डेढ़ tablespoon meat masala. आप कोई भी ब्रांड का meat masala powder use कर सकते हैं, क्योंकि ये स्पेशली बैचलर्स के लिए बनाया गया है, जो लोग हॉस्टल में रहते हैं उसके लिए Mutton recipe बनाया गया है। तो इसलिए हम लोग ये शॉर्टकट मेथड अपना रहे हैं और हम लोग meat masala यूज़ कर रहे हैं। आधा tablespoon धनिया के पाउडर ऐड कर लेते हैं, आधा tablespoon जीरा के पाउडर ऐड कर लेते हैं, क्योंकि हमने meat masala powder ऐड किया और meat masala में धनिया, जीरा, बाकी सारे गरम मसाला भी रहते हैं, तो इसलिए हम लोग बहुत ही कम क्वांटिटी में जीरा और धनिया के पाउडर एक्स्ट्रा ऐड कर रहे हैं। एक tablespoon हल्दी के पाउडर ऐड कर लेते हैं। दो tablespoon लाल मिर्ची पाउडर ऐड करते हैं। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो ऐड कर सकते हैं आपके हिसाब से। मैं यहाँ पे जो भी मसाले का क्वांटिटी है 500 ग्राम mutton के हिसाब से ऐड कर रहा हूँ। अभी लगभग वन tablespoon नमक ऐड कर लेते हैं। नमक जो है कोई ज़्यादा खाता है कोई कम खाता है, तो इसलिए आप लोग क्या करेंगे, नमक एक tablespoon से थोड़ा कम ऐड करना और लास्ट में टेस्ट करके आपको अगर लगेगा तो नमक ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग यहाँ पे ऐड कर रहे हैं दो tablespoon ginger-garlic paste. Market में ginger-garlic paste तो मिल ही जाता है, अगर आपको फ्रेश जिंजर और गार्लिक ऐड करना है तो आप चॉप करके यूज़ कर सकते हैं। अभी आधा किलो mutton में गिन के छः tablespoon दही ऐड कर लेते हैं। मैरिनेशन में दही ऐड करते हैं तो mutton बहुत टेंडर हो जाता है। आप जब भी mutton बनाते हैं एटलीस्ट थर्टी मिनट्स के लिए मैरिनेट करने के लिए ट्राई करिए। उसके बाद ऐड करते हैं चार tablespoon सरसों के तेल। Mutton सरसों के तेल में बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। बहुत लोग ऐसे हैं कि जिनको सरसों के तेल का जो झांझ है वो पसंद नहीं है, उस केस में आप दूसरा अपना मनपसंद कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं। बट मैं रिकमेंड करता हूँ अगर सरसों के तेल खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो सरसों के तेल से ही बनाइए। अभी सब कुछ अच्छे से मिला लेते हैं, मसल मसल के एकदम अच्छे से मैरिनेशन के लिए मिला लेना। अगर आपके पास बिल्कुल टाइम नहीं है तो आप डायरेक्ट पकाना शुरू कर सकते हैं। दो घंटे तक मैरिनेट करेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा, और अगर टाइम कम है तो मिनिमम जैसे मैंने पहले ही बोला है थर्टी मिनट्स मैरिनेट करिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। तो दोस्तों मैं अभी मैरिनेशन के लिए रख देता हूँ, फोर्टी टू फोर्टी फाइव मिनट्स के लिए रख दूंगा। मेरे पास इतना टाइम नहीं है, नहीं तो मैं नॉर्मली दो ढाई घंटे तक मैरिनेट करता हूँ mutton को।
तो दोस्तों अभी पकाना शुरू कर लेते हैं। कुकर में मैं यहाँ पे ले रहा हूँ दस tablespoon mustard oil. जैसे कि मैंने पहले भी बताया, अगर आपको mustard oil पसंद नहीं है तो आप कोई दूसरा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं या तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी में बनाया हुआ Mutton खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। दोस्तों mustard oil को बहुत ही अच्छे से गर्म करना है, उसमें कोई मसाला या प्याज डालने के पहले जब तक भाप ना आना शुरू हो जाए तब तक mustard oil को गर्म करना है। तो दोस्तों तेल अच्छे से गर्म हो गया, मैंने यहाँ पे डाल दिया दो तेज़पत्ता। अभी प्याज ऐड कर लेते हैं भूनने के लिए। जैसे कि आपको याद है कि डेढ़ प्याज हमने मैरिनेशन के लिए डाल दिया था और बाकी डेढ़ प्याज का जो काट के रखा था हमने, अभी हम लोग भूनेंगे। प्याज को बहुत अच्छी तरह से भूनना है जब तक ना गोल्डन ब्राउन हो जाए कलर में। प्याज बहुत अच्छी तरह से भून रहा है, उसका जो एक टेस्ट आएगा, एक नटीनेस आएगा, वो बहुत अच्छा फ्लेवर ऐड करेगा Mutton में। और बाकी आधा प्याज Mutton के साथ ही कुक हो जाएगा जो हमने मैरिनेशन में ऐड किया, तो दोनों मिला के एकदम बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। प्याज जैसे ही हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम लोग ऐड कर लेंगे यहाँ पे टमाटर। मीडियम साइज़ का टमाटर मैंने लिया है यहाँ पे बारीक काट के। अभी दो तीन मिनट के लिए टमाटर को भून लेते हैं प्याज के साथ, जब तक एकदम टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए, पिघलना शुरू ना हो जाए। तो दोस्तों अभी हम लोग ऐड कर लेंगे जो हमारा मैरिनेट किया हुआ Mutton है। तो जैसे कि आपने देखा कि हमने यहाँ पे खड़ा गरम मसाला कुछ यूज़ नहीं किया प्याज डालने के पहले, आप वो भी डाल सकते हैं, बट आ, क्योंकि हमने meat masala यूज़ किया है और meat masala में एक्चुअली गरम मसाला भी रहता है सारे जीरा और धनिया के साथ, तो इसलिए आ, जो, जो फ्लेवर आएगा गरम मसाला का वो ऑलरेडी मैरिनेशन में है। तो दोस्तों हम लोग ये डिश कुकर में इसलिए बना रहा है कि यहाँ पे हम लोग इजी और क्विक प्रोसीजर दिखा रहा है। वैसे तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप Mutton को हमेशा कढ़ाई में ही बनाइए, थोड़ा टाइम लेके बनने में ठीक है, डेढ़ दो घंटा लग जाता है, लेकिन जो टेस्ट आता है, जो, जो टेक्सचर आता है ग्रेवी का वो बहुत ही अच्छा आता है। But at the same time I want to say, अगर आप कुकर में भी बनाएंगे तो Mutton अच्छा ही बनेगा, कुछ ख़राब नहीं बनेगा। थोड़ा सा टेक्सचर में थोड़ा सा डिफरेंस रहता है, पता चलता है। तो बॉटम लाइन यही है, अगर आपके पास टाइम है तो कढ़ाई में बनाइए, आराम से बनाइए, और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो कुकर में बना लीजिए। तो दोस्तों अभी ये जो प्रोसेस है अपना Mutton को भूनना, ये बहुत ही अच्छे से करना पड़ेगा। आठ से दस मिनट के लिए हाई फ्लेम में एकदम अच्छे से फ्राई करना है जब तक ना ऑयल सेपरेट होना शुरू हो जाए। ये याद रखना कि अगर आप अच्छे से Mutton को भूनेंगे नहीं तो Mutton का एक रॉ स्मेल रह जाएगा डिश में, क्योंकि हम लोग एक कुकर में बनाएंगे तो खाने में इतना अच्छा नहीं लगेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, आपको याद रखना है। अच्छे से भूनने के बाद ही पानी ऐड करना है Mutton में। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि जो तेल है वो सेपरेट होना शुरू हो गया, तो इसलिए हमने पानी ऐड कर दिया। मैंने यहाँ पे लगभग 200 सौ एम एल जैसा पानी ऐड किया, ज़्यादा पानी ऐड नहीं किया क्योंकि हम लोग कुकर में बनाएंगे तो बस बॉयल करने के लिए जितना पानी चाहिए, सीटी देने के लिए बस इतना ही हमने पानी ऐड किया यहाँ पे। अगर आप कढ़ाई में बना रहे हैं तो आपको एक लीटर जैसा पानी ऐड करना है और एक डेढ़ घंटे के लिए आराम से पकाना है मीडियम फ्लेम में। अभी बस कुकर का ढक्कन लगा के अपने को सात से आठ व्हिसल के लिए वेट करना है।
तो दोस्तों चलिए हुइसल लगाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अपना आठ हुइसल हो गया। अभी मैं क्या करूँगा, 10 से 15 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दूँगा ताकि प्रेशर अपने आप निकल जाए कुकर की। तो दोस्तों हुइसल के बाद हमने 15 मिनट के लिए छोड़ दिया था कुकर को ऐसे ही। अभी प्रेशर निकल गया तो अभी कुकर ओपन किया तो देख सकते हैं कि कितना बढ़िया लग रहा है Mutton देखने में, और बॉयल भी बहुत ही अच्छे से हो गया। अभी हम लोग क्या करेंगे, लगभग वन टीस्पून जैसा हम लोग गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा। और उसके बाद हम लोग इसको ढक के ऐसे ही चार पाँच मिनट के लिए रख देंगे लो फ्लेम में। दोस्तों इसी स्टेप में आपको नमक चेक करना है, अगर नमक आपको कम ज़्यादा लगता है उस हिसाब से आप कर सकते हो। अगर ग्रेवी आपको ऐड करना है तो ग्रेवी ऐड कर सकते हो। दूसरी चीज़ है, अगर लगता है कि Mutton अंडर बॉइल्ड है तो आपको और दो सीटी लगाना है। तो दोस्तों गरम मसाला पाउडर ऐड करने के बाद पाँच मिनट हमने लो फ्लेम में कुक किया। अभी देख सकते हैं कि Mutton कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, बहुत अच्छा खुशबू भी आ रहा है। अभी हम लोग सर्व कर लेते हैं Mutton को। तो देख सकते हैं कि Mutton देखने में कितना अच्छा लग रहा है, टेक्सचर भी एकदम बहुत ही बढ़िया हुआ है। तो हम लोग थर्टी मिनट्स में बहुत इजीली mutton curry बना सकते हैं। वैसे तो Mutton के बहुत सारे वैरायटीज़ डिश है, लेकिन आप अगर एक बिगिनर है और Mutton हमको बनाना है, ट्राई करना है, तो आप ज़रूर ऐसे ट्राई करके देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। उसके बाद आप अपने हिसाब से डिश को ट्विक कर सकते हैं ज़रूर। दोस्तों कुकिंग एक actually never ending learning procedure है, तो आप हमेशा इम्प्रूव भी करते रहेंगे जब तक आप खाना बनाते रहेंगे रेगुलरली। तो हमारा एक छोटा सा कोशिश था कि बहुत आसानी से कैसे mutton curry बनाया जा सकता है, उसका प्रोसीजर लेके आना। होपफुली ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करेंगे और कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि कैसा लगा आपको। तो दोस्तों अभी राइस के साथ ट्राई करते हैं और देखते हैं कैसा लगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कितने अच्छे से बॉयल हो गया Mutton, देख सकते हैं कि एकदम सॉफ्ट हो गया। तो एक्चुअली इस डिश को आप कोई भी रोटी, चपाती, पराठा के साथ खा सकते हैं, चावल के साथ भी खा सकते हैं। मुझे चावल के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो अभी मैं ट्राई करके देखता हूँ, एक मैं बाइट लेके देखता हूँ। दोस्तों बिलीव मी कि बहुत ही अच्छा बना है, खाने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। You must try this recipe.
If you like our videos, please do like, share and subscribe our channel. Thank you.